हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा meftal spas tablet के बारे में। ये टैबलेट को कब यूज़ करना चाहिए, क्या फ़ायदा है, क्या side effects है, पूरा डिटेल में इसकी पूरी जानकारी दूंगा इस वीडियो में। सबसे पहले तो मैं ये बता दूं, meftal spas tablet को ब्लूक्रॉस नाम का कंपनी बनाती है, जिसमें डाइसाइक्लोमाइन और मेफेनामिक एसिड पाया जाता है। बेसिकली ये टैबलेट का यूज़ तब किया जाता है जब लोगों के पेट में दर्द हो। अगर आपके पेट में दर्द है क्रैम्प के वजह से, या फिर स्टोन का दर्द है, या फिर आपका पेट ख़राब हुआ है, डायरिया का वजह से आपका पेट में दर्द है, तब भी आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव ये दवा है गर्ल्स के लिए, जिनको पीरियड्स के दौरान पेट में दर्द होता है। ये दवा लड़कियों का मासिक के वजह से पेट का जो दर्द है उसको कम करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो अगर आप में से किसी को भी पीरियड्स के दौरान पेट में दर्द होता है तो आप बिल्कुल ये टैबलेट का यूज़ करें। उसके बाद आप देखेंगे कि आपको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ है। ये दवा आपको नज़दीकी कोई भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। एक टैबलेट आपको पाँच या छः रुपया में मिलता है। तो अगर गर्ल्स को पीरियड के टाइम ये दवा का यूज़ करना है तो मैं बता देता हूँ कैसे आप यूज़ कर सकते हो। कुछ लड़कियों को तीन दिन का मासिक रहता है, किसी को पाँच दिन का रहता है, किसी को सात दिन का रहता है। तो जब भी आपको एक्सेस पेन होता है पेट में, जब भी ज़्यादा दर्द होता है, उस कंडीशन में ये टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। जब भी ये टैबलेट का यूज़ करें पहले कुछ खा लें, कुछ खाने के बाद ही ये टैबलेट का यूज़ करें। वैसे तो ये टैबलेट डेली आप दो ले सकते हो, सुबह नाश्ते के बाद एक, रात में खाना खाने के बाद एक। लेकिन आप देखेंगे एक दिन में एक टैबलेट एनफ है। बहुत से लड़कियों को एक टैबलेट लेने के बाद पूरा दिन जो है आराम मिल जाता है, दर्द नहीं होता है। तो अगर आप देख रहे हैं एक टैबलेट लेने के बाद आपको दर्द नहीं है तो दूसरा टैबलेट लेने का ज़रूरत नहीं है। अगर आपने मॉर्निंग में एक टैबलेट लिया है, रात में आपको फिर से पेन महसूस हो रहा है, तो रात में फिर से एक दवा ले सकते हैं खाना खाने के बाद। उसी तरह आपका पीरियड्स जब तक कंटिन्यू रहता है, जब तक आपको दर्द होता है पेट में, आप ये टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं। जब आपका पीरियड्स ख़त्म हो जाता है तब आप ये टैबलेट को मत यूज़ करिए। ये टैबलेट को वो लोग बिल्कुल यूज़ ना करें जिनको हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, गट से रिलेटेड प्रॉब्लम है, लिवर रिलेटेड डिजीज़ है, पेट में अल्सर है, गुर्दे का कैंसर की बीमारी है, एनीमिया की बीमारी है, दमा की बीमारी है, या फिर कोई भी आपका हेल्थ रिलेटेड सीरियस प्रॉब्लम है जिसके लिए ऑलरेडी ट्रीटमेंट चल रहा है, तो आप ये टैबलेट का यूज़ ना करें। इसके अलावा अगर आप प्रेग्नेंट हो या फिर आपके छोटे बच्चे हैं, आप बच्चे को दूध पिलाते हो, तो भी आप ये दवा का यूज़ ना करें। ये दवा को यूज़ करने से पहले डॉक्टर से ज़रूर एडवाइस लें। अगर हम बात करें side effects की, तो meftal spas tablet का बहुत रेयर ही side effects देखने को मिलता है। अगर आप इसका ओवरडोज लेते हैं तो हो सकता है आपको चक्कर महसूस हो, मुंह में सूखापन महसूस हो, आपको कमजोरी फील हो, घबराहट लगे, या फिर हो सकता है आपको सब चीज़ धुंधली नज़र आए। ये सब रेयर ही side effects देखने को मिलते हैं, लेकिन ये दवा बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और इफ़ेक्टिव है गर्ल्स के पीरियड्स के वजह से पेट में हो रहे दर्द को कम करने के लिए। उम्मीद करूंगा ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.